देश में बिते वर्षों में जो सबसे बड़ा बड़लाव हुआ है वो है देश की कृशी निती में पहले हमारे देश के किसान के पास इस जानकारी का अभाव था कि उसकी मिट्टी किस प्रकार की है उसकी मिट्टी में कौन सी कमी है कितनी कमी है इस समस्या को दूर करने के लिए देश में किसानों को स्वाइल हेल्थ कार देने का बहुत बड़ा अभियान चलाया गया अगर हम किसे को मनुश्य को हेल्थ कार देना तो भी अकबार में हेडलाइन बन जाएगी कि मोधी सरकार ने कुछ अच्छा काम किया यह देश ऐसा है जो स्वाइल हेल्थ कार दे रहा है लेकिन मिडिया के नजर अभी कम है पूरे देश में बाइस करोड से जादा स्वाइल हेल्थ कार किसानों को दिये गए और सिर्फ कार यह नहीं दिये बलकि देश बर में स्वाइल टेस्टिंग से जुड़ा एक बहुत बड़ा नेट्वर्क भी तयार हुआ है आज देश के करोडो किसान स्वाइल हेल्थ कार से मिली जानकारी के आधार पर फॉर्टिलाइजर्स और माइक्रो नूट्रिंस का उप्योग कर रहे है इससे किसानों को लागत में आठ से दस प्रतिशत की बचत हुई है और उपज में पांच से छे प्रतिशत की बढ़ोतर दिखी गई है यानि जब मिट्टी स्वस्त हो रही है जब मिट्टी स्वस्त हो रही है तो उत्पाद भी बढ़ रहा है मिट्टी को लाग पहुचाने में यूरिया की शत प्रतिशत निमकोटिंग ने भी बहुत फाइदा पहुचाया है माइक्रो इरिकेशन को बढ़ावा देनी की वज़े से अटल भूयोजना की वज़े से देश के अनेक राज्यों में मिट्टी की सहथ भी समभल रही है कभी-कभी कुछ चीज़े अब मान लीजे कोई देट दो साल का बच्चा बिमार है तबियत ठीक नहीं हो रही है वेट नहीं बढ़ रहा है उंचाई में भी कोई फरक नहीं आता है और मान को कोई कहे कि जरा इसकी चिंता करो और उसको कहीं सुना हो कि भई स्वास्त के लिए दूद वगेरे चीज़े अच्छी होती है और मान लो वो हर दिन दस दस लिटर दूद में उसको स्नान करवा दे तो उसका अस्वास ठीक होगा क्या लेकर नकर कोई समझदार मा एक एक चमच थोड़ा सड़ा दूद उसको पिलाती जाए दिन में दो बार पांच बार साथ बार एक एक चमच तो दिर दिर फर्क नजराएगा यह फसल का भी ऐसा ही है पूरा पानी भर करके फसल को डूब़े तो जैसे फसल अच्छी होती है ऐसा नहीं है बुंद बुंद पानी पिलाए जाए तो फसल ज्यादा अच्छी होती है पर ड्रॉप मौर क्रॉप अनपड मा भी अपने बच्चे को दस लिटर दूसरे नहलाती नहीं है लेकिन पढ़े लिके हम लोग पूरा खेद पानी से पर देते हैं खर इन सारी चीजों में बढ़लाव लाने के लिए कोशिस करते रहना है हम कैट रेइन जैसे अभ्यानों के माध्यम से जलस सवरक्षन से देश के जन जन को जोडने का प्रयास कर रहे हैं इस साल मार्च में ही देश में तेरा बड़ी नदियों के सवरक्षन का अभ्यान भी शुरू हुआ है इसमें पानी के प्रदुशन कम करने के साथ साथ नदियों के किनारे बन लगाने का भी काम किया जा रहा है और अनुमान है कि इस से भारत के फोरेस्ट कवर में 7400 स्क्वाइर किलोमेटर से जादा की बडोत्री होगी बीते आठ वर्षों में भारत ने अपना जो फोरेस्ट कवर 20,000 स्क्वाइर किलोमेटर से जादा बढ़ाया है उसमें ये और मदद करेगा साथियों भारत आज बायो डाइवरसिटी और वाइट लाइप से जुड़ी जिन नितियों पर चल रहा है उसने वन्ने जीवों की संख्या में भी दिकोर वृद्धी की है आज चाहे टाइगर हो लाइन हो लेपर हो या फिर अलिमंट सभी की संख्या देश में बढ़ रही है